तो ये है हमारी दुनिया का वर्ल्ड मैप, यानी कि हमारी धरती का वर्ल्ड मैप। और मुझे पता है कई लोगों के साथ ऐसा हुआ है, जब भी हम इसको कहीं कॉलेज में या किसी ऑफिस में या किसी बुक में देखते थे तो हम बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते थे। इवन आज भी हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये मैप आखिर है क्या, क्या चीज़ इसमें कहाँ पर है। तो ये वीडियो उन्हीं लोगों के लिए है जो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं मैप को देखकर। तो इस वीडियो में हम बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करेंगे और हाई लेवल तक जाएंगे, जिसमें आप समझ पाओगे कि वर्ल्ड मैप किस तरीके से है और नेक्स्ट टाइम जब आप इसको देखोगे तो आप बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होगे। तो हम इसको सिंपली सिर्फ फोर चीज़ों में बांटेंगे ताकि हम समझ सकें इस पूरे वर्ल्ड मैप को। पहले हम जानेंगे कॉन्टिनेंट्स के बारे में। आपने नाम तो सुना ही होगा, Asia, Africa, America, Australia, ये सब कॉन्टिनेंट्स हैं। अगर आप इन सब में कंफ्यूज होते हो तो पहली चीज़ में हम यही जानने वाले हैं। दूसरे स्टेप में हम जानेंगे अपने India के बारे में, अपने India कहाँ पर है, इसकी जो आसपास के फीचर्स हैं, बेसिक जानेंगे सब कुछ वो जानेंगे। तीसरे में हम जानेंगे महासागर के बारे में, महासागर, हिंद महासागर, अटलांटिक महासागर, इनको इंग्लिश में क्या कहते हैं, ये कहाँ पर लोकेशन है इनकी, उसको जानेंगे। और चौथे स्टेप में हम जानेंगे कहाँ पर है जो मेजर कंट्रीज़ है, जिनके नाम आए दिन हम सुनते रहते हैं, Australia, अमेरिका, ब्राज़ील, India वगैरह, चाइना, ये सब कहाँ पर हैं, किस तरीके से इनकी लोकेशन है, India इनसे कितनी दूर है, कहाँ पर है, ये सब हम चौथे स्टेप में जानेंगे। तो बिल्कुल भी वीडियो को हम लंबा नहीं करेंगे, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले स्टेप में, सॉरी, पहले स्टेप में हम देख लेते हैं कि कहाँ पर है मेजर हमारे कॉन्टिनेंट्स। तो देखिए मेजर कॉन्टिनेंट्स का तो ऐसा कुछ नहीं है, सिर्फ सात ही कॉन्टिनेंट्स हैं जो मेजर हैं। इवन सात ही कॉन्टिनेंट्स हैं, मेजर माइनर कुछ नहीं, सिर्फ सात ही कॉन्टिनेंट्स हैं। सात कॉन्टिनेंट्स कौन कौन से हैं? तो देखिए हम सबसे पहले देखते हैं Asia को। आपने Asia का नाम तो सुना ही होगा। अब देखिए Asia कौन सा है, यहाँ पर आप ये देख सकते हैं, ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पर है सऊदी अरेबिया, ये India, ये है इंडोनेशिया, चाइना, रशिया। और यहाँ से अगर आप देखेंगे यहाँ पर आते हैं यूराल माउंटेन, यहाँ पर इस मैप में नहीं दिख रहे क्योंकि Asia और यहाँ पर यह है Europe, इसको आपस में अलग करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो आप यहाँ पर इमेजिन करिए यहाँ पर माउंटेन्स हैं, तो यहाँ से जो माउंटेन्स आते हैं वो यहाँ से इस तरीके से हम एक बाउंड्री बना देते हैं अपने Asia की। तो जो आप यहाँ पर ये सर्कल इस तरीके से देख रहे हैं ये है Asia, और Asia वर्ल्ड का सबसे बड़ा continent है, एरिया वाइज भी और पॉपुलेशन वाइज भी। तो ये है Asia. अब अगर हम दूसरे नंबर पर देखें तो दूसरे नंबर पर आता है Africa. अब कई लोगों को लगता है कि Africa एक देश है, Africa देश है, लेकिन उसको हम कहते हैं साउथ Africa. यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कलर में जो ये नीला कलर है इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर साउथ Africa कंट्री है। बाकी जो ये आप यहाँ पर ये देख रहे हैं ये है Africa continent. मैं आपको बिल्कुल भी बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं ले जाना चाहता हूँ, मैं आपको एक बार पहले इसको अच्छे से मैप से फैमिलियर करवा देना चाहता हूँ ताकि आप नेक्स्ट टाइम जो भी वीडियो देखें तो आप समझ सकें। मैं बिल्कुल भी आपको टेक्निकलिटी में नहीं लेके जाना चाहता, ठीक है। तो ये है हमारा Africa, जो दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा continent है, एरिया वाइज भी और पॉपुलेशन वाइज भी। अब आप यहाँ पर देखिए, ये आता है अटलांटिक महासागर, यानी कि यानी कि अटलांटिक ओशन, और इस अटलांटिक ओशन के ईस्ट में इस साइड यहाँ पर आप देखेंगे आता है continent North America, और North America के अंदर एक कंट्री आती है यूएसए, जिसको हम बोलते हैं यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, जिसको हम नॉर्मली अमेरिका बोल देते हैं। तो ध्यान रखिएगा कि अमेरिका एक अलग कंट्री है और North America एक continent है, जो दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा continent है। इसके इधर अगर आप यहाँ पर साउथ में देखेंगे तो आता है South America, ये भी एक continent है। अब South America का मतलब ये नहीं कि हम इस जो अमेरिका देश है इसके साउथ की बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं South America continent की, जो दुनिया का चौथा सबसे बड़ा continent है। तो ये हो गया Asia number one continent area wise, दूसरा Africa, तीसरा North America, चौथा South America. अब पांचवे की बात करते हैं, पांचवा आता है हमारा Antarctica. अब Antarctica का नाम आपने कई बार सुना होगा, मूवीज़ में भी देखा होगा, कई वीडियोज़ में भी सुना होगा। Antarctica आता है हमारी धरती के बिल्कुल साउथ में, यानी कि नीचे की ओर। तो अगर आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये वाइट ये वाइट एरिया जो है ये सब कुछ है Antarctica का। Antarctica बिल्कुल बर्फ़ से ढका हुआ एक continent है, वहाँ पर पॉपुलेशन भी बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत कम लोग रहते हैं और वही लोग रहते हैं जो यहाँ पर रिसर्च कर रहे हैं। तो Antarctica एरिया वाइज वर्ल्ड का पांचवा सबसे बड़ा continent है, जो धरती के बिल्कुल साउथ में आता है। अब जो हमारा छठा continent है वो है Europe. Europe का नाम भी आपने कई बार सुना होगा। कई लोग लोग तो कई लोगों को लगता है कि Europe एक कंट्री है, पर Europe एक कंट्री नहीं है, Europe एक continent है। Europe के अंदर कई सारी कंट्रीज़ हैं। तो Europe अगर आप यहाँ पर देखेंगे, ये है स्पेन ग्रीन कलर में यहाँ पर, और ये है Africa से यहाँ पर अलग हो रहा है। यहाँ पर है कैस्पी भूमध्य सागर, जिसको हम मेडिटेरेनियन सी बोलते हैं, यहाँ पर है कैस्पियन सी। तो अगर आप यहाँ से देखेंगे कुछ इस तरीके से इसके बॉर्डर्स बने हुए हैं। यहाँ से मैंने बताया था यूराल माउंटेन्स हैं, यानी कि यूराल पर्वत हैं जो Europe को अलग करते हैं Asia से। इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे किस तरीके से Europe Asia से अलग होता है, लेकिन फ़िलहाल आप देख लीजिए कि इतने एरिया को हम बोलते हैं Europe, जो दुनिया का छठा सबसे बड़ा continent है। और इसके बाद सबसे लास्ट में जो बचा Australia, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो येलो कलर का है ये है Australia. अब देखो Australia एक कंट्री भी है और Australia एक continent भी है, ये क्या है? तो देखो जो आप यहाँ पर ये येलो कलर के देख रहे हो ये लैंड मास, ये है Australia. अब देखो Australia Papua New Guinea, Papua New Guinea एक कंट्री है यहाँ पर, और न्यूजीलैंड और आसपास के कुछ आइलैंड्स, इनको मिलाकर बनता है पूरा एक Australia continent. और जो ये खाली ये लैंड मास है इसको हम बोलते हैं Australia कंट्री। वैसे मैं आपको बता दूं कि continent होते क्या हैं। देखो continent एक बहुत ही ज़्यादा बड़े लाखों वर्ग किलोमीटर में फैला एक ऐसा लैंड मास होता है जो अपने चारों ओर से कहीं ना कहीं पानी से घिरा है, उसको हम बोलते हैं continent. ठीक है, तो अब देख लेते हैं हम अपने India को। हमने कॉन्टिनेंट्स को जान लिया, अब देखते हैं India को। देखिए ये है हमारा India। India कहाँ पर आता है? Asia के अंदर, जैसे कि हम पहले देख चुके हैं India आता है Asia के अंदर। अब Asia में कहाँ पर आता है? साउथ Asia में। देखिए World Map में आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि जब भी हम बात करते हैं ऊपर की, इस साइड की, तो हम बात कर रहे हैं नॉर्थ की। जब भी हम बात करते हैं नीचे की, इस साइड की, तो हम बात करते हैं साउथ की। जब भी हम बात करते हैं इस साइड की, हम बात करते हैं ईस्ट की। और जब भी हम बात करते हैं इस साइड की, हम बात करते हैं वेस्ट की। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे Asia के साउथ में यहाँ पर आता है हमारा India। अब देखिए India भी आता है इंडियन सब continent के अंदर। तो देखिए continent और सब continent, सब continent मतलब उपमहाद्वीप, यानी कि महाद्वीप से एक छोटा महाद्वीप। तो ये है हमारा एक इंडियन सब continent जिसके अंदर पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार, श्रीलंका ये ये देश आते हैं। तो ये है हमारा India और उसके Neighbour कंट्री जैसे कि मैंने अभी बताया, पाकिस्तान है, नेपाल है, भूटान है, बांग्लादेश है, म्यांमार है, श्रीलंका है और मालदीव्स है। तो ये तो हो गई कंट्रीज़ जो सब continent के अंदर आती है। साथ ही जो Neighbour कंट्रीज़ में ऐड हो जाती है Africa, सॉरी अफ़गानिस्तान और यहाँ पर चाइना। सो ये वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ा ना हो जाए और आपको बहुत ज़्यादा समझने में दिक्कत ना आए, इसलिए हम इस वीडियो को इतने रहने देते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम महासागरों के बारे में बात करेंगे और बात करेंगे वर्ल्ड की कुछ मेजर कंट्रीज़ के बारे में।